स्वालेकूम मैंने जावेतिक बल्यवान अभी रिसेंटी जो मैं ट्रेंडिंग दी ती जिसमें मैंने जो है वो एस्पी में एंट्रीस प्रेमा को यूज करते हुए हमने ग्रेट को और डॉप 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 कर फिल किया था अब मैं आपको सिखा हूंगा डॉप डॉ डॉप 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 यहां से लिकर हो और बाकिए जो कोलम से है फादने में और इस्ठोनेड आइडी है फादने में और जो इसका जेंडर है जेंडर नहीं चाहिए तो नहीं एड़ाइडी फादने मुझे फौरIGHT मुझे इसे ग्रेड़ में शो होना चाहिए अब ते कि जब मैं जहां पर आपटी है हमारे पास जो Microsoft ने नॉर्मली ड्रॉप डाउन के अंदर पाई default बन रखी होती है रिजन यह होती है जो पोश्ट बेग है क्या है हमारे सर्वर के पर रिक्वेस्ट का जाना सर्वर से रिस्पोंस का आना यह हमारे पोस्ट बैक किलाता है यारी रिक्वेस्ट जा र कम यूज़ करता हैं जिसे फॉर रिजिस्टेशन फ psychology हमें ये सब्सक्राइब। चैंडर में इसमें पर इसकोई की क्लास इल मुझे स्लैक करके रिजिस्टेशन फॉर्म मुझे फिल करवाना है तो मुझे वहाँ पे इवन्ट नहीं चाहिए है मुझे तो सिवर से डॉप डाउन से नाम से लिक करवाना है तो अगर मैं इसका इवन्ट पोस्पेक फायर कर दूँगा तो क्या होगा वह रिक्वेस्ट ले आगरो तो श्राइक करना है और थी कहाँ आएक्षट जाया लोड भी हो ओ तो पिर तो फ्रहें यह कोम कैम सरा छाइए तो जहाथ रेक्वेस्ट के रिस्पूंस खर्वार करना चाहते हैं साउन जो प्र भी हो तो पिर तो ठीकि अगर नहीं चाहिए तो देन उस– चौश्त बाइटिफॉल इसलिए Microsoft बन रखाव है कि जहार तर यह इस परपोस के लिए स्थावाल होता है रिजिस्टेशन फॉर्म अगरा पे सेलेक्शन के लिए स्थावाल होता है ठीक है लेकिन अगर मैं इसका इमेंड लेना चाहते हैं तो फिर हमें लिए प्रिफ्रप्रीण है और अगर चाहें तो यहां से भी आपिशन मुझूद है इनेबल और बादलर इसको मुझाय लगा है तो यह प्योगैं अब हो गया अब जब मैं इसका इमेंट को जूज करूंगा तो इसका बदलाव है जैसे मैं कुछ पर एक्ष भाता है जैसे मैं यह एक्षब है करूँ है कि अब पर पहली प्छीड पेरा तूझेट करूँ ने कि लेक्शन करो से चुछ को हो यह रहा है कि हमने इसको दिया है लोड इवन्ट पे होता क्या है लोड इवन्ट पे जब हमारा रिच पर फिर पांचे विट पर पहुंछ तो इससे पहले Patienten हो रहा है आप कोड जयसे कावराल प्रdat ऑड़ पर विए पर आदि पाइब करते हैं तो पेच पर प्र घा रहां एनिशला封 धार अगा प्रणमारे नैज्छ करता हूं तो यह क्या करता है जैसे लोड होता है और लोड होने के साथ ही पोस्पेक होने के साथ ही दुबारा पहली पोजिशन पे आता है बेसिकली क्या कर रहा है इनिशलाइज हो रहा है तो जा रहा है पहली पोजिशन पे आ रहा है ठीक है तो समझा आप जानते कुछ भी हो ख़ल रहा है तो ये क्या कर रहा है हमें 0 पोजिशन बें लेकर आ रहा है To be ahead हम लोकार होगी हम तो इसका agent नहीं दी सकते हैं अब इसके था तो रास्ते यह ची होता है कि जो मैं नहिंगा आप है कोड को पर टो पेश şimdi यूण आप मैं इसको दे याता हूं प्रीनत अम इसको पिरीमिन पर देता हूं घर जगा प्रीन पर कि अब अब जो मस्री आपर हूं जाएगा और मैं जो भी रखूँ गाओ जो रहेगा डोवारा पर लोड करा दिया हमने तो पिरे इनट पर लोड हो गया तो अब यह इनट इसके उपर एफेक्ट नहीं होगा अब देखो मैं जो सेलेक्ट कर रहा हूं वह यह पहुंच पर रहा है आगे प्रेश्च हो रहा है लेकिन हमरे बस क्या हो रहा है और रेजिस्टिल डेटा जो हम इसको मैंने अब जो है इसे इस्टिल किया है उसका नाम है प्री इनट और और वह इनट शे पहले ही मैंने सको फिल करा दिया था और इनिशलाजेशन इसके ओपर एफेक्टेट नहीं होगी एक तो यह तरीका है, अगर मैं चाहता है नियुक्ति अगर चाहता है, फिर हमारे पर एक रास्ता हो रहता है, होता यह है कि हम बाए डिफर्ल कोडिंग के जरी से भी पोउस्टपिक बंद कर सकता है, coding के जरी ते post pack कैसे बंद के जाता है मैं आपको code करके दिखाता हूँ उसके लिए अब क्या करोगे कि चाहे तो पुरे code की कर दो या चाहे जाम फिल कर रहे हैं महीं पर कर देता है हम लिखता है if not page dot is post pack मैं कहता हूँ page post pack नहीं होना चाहिए इस purpose के लिए तो मैंने यहां पर यह सारा code मैं इस event पर ला रहा हूँ और यहां पर आके इसके ब्लॉक बन के देता हूँ तो यहां दूसरा रास्ता होगा अब देखे मैंने page को load event पर रखा है page हमारा load पर ही फिलो रहा है लेकि लोग पर फिलो रहा है लेकि इसको उने प्रोग्रामिन के जरी से बता दिया कि इस इससे को post pack के जमरे में नहीं लाना तो इससे मतलब है अब not page जो इस post pack जो इमेंट है जो initialization का इमेंट है जो सब कुछ हो रहा है उस पर इस code को नहीं लाना तो इससे मतलब है कि ये वाला जो code होगा ये इसको वो effected नहीं होगा और हमारा solution मसला solve हो गयागा कि हम जिसको select करेंगे वो ही रहेगा दोबारा zero index पे नहीं रखेंगा हमारे code को तो इसका रास्ता हमने देखा है एक तो हमारा pre inert का solution भी होता है दूसरे आमरे जो रास्ता होता है वो हमारे पास जो है वो हमारे पास programming code के जरीए से हम जो है पोस्ट बेक को बंद भी कर सकते है ठीक है जी अब मैं चाहता हूँ जैसे मैं इसके event पे great को फिल करना चाहता हूँ जो कि हमने पोस्ट बेक तो खोला हूँ है तो हम इसका event को ले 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 लिए हम इसमें डबर के लिए कर देता है इसका event आ जाता है और मैं entity framework के through ही इसको फिल करना चाहता हूँ न तो भी कैसे करेंगे हमने जैसे यहां पे कोई भी variable ले ले लिया एक्स के नाम से चाहिए ले लिया हमने का from a in और मैं कहता हूँ डी डॉट student और फिर इसके बाद हमने यहां पर देखे देखे लिए वियर के clause लगेगा और मैं लिखूँगा a.s ने start with का method है यह वो method है जैसे हम लाइक की क्यूरी लगाना चाहते है तो हम लाइक की क्यूरी के लिए पहला character है दूसरा character तीसा character को match करते है न तो start with का method जलता है तो यहां पर start with का method भी होता है उसमेह पर end with का method भी होता है हम starting भी कर सकते है starting के लिए भी देने जाएं तो start with के method जूस करते हैं और आखरी character को match करवाने चाहते हैं तो end with के method को match करवाते हैं तो हमने कहा है and a.snm.start with किस से match करें? drop down से drop down list one dot text और फिर हमने कह दिया select a तो सब बतलब हमें सारा data चाहिए लेकिन वो चाहिए जो हमारे drop down के साथ filter हो तो जब मेरा load होगा तो load event पे मैंने great तो fill की वी है सारा data आएगा लगिए जैसे मैं drop down को select करूँगा तो जिब उसका data आएगा जब मेरे बस नहीं आए तो यहां मैं उसी great को fill कर आएता हूँ मैंने का grade view one dot data source equal to x dot two list कर देता है और इसी तरह के समने का grade view one dot data bind ठीक है जी अब जैसे मैं load करूँगा तो मैं अब ग्रेट पूझे फुल आएगी drop down भी फिल आएगा लेकि जब drop down के event को use करूँगा तो फिर दिन उस सुरत में हमारे पास जो है वो क्या होगा उसी का grade आएगा जो मैंने वहाँ पे पास किया भया अब देखें ठीक भी फिला रही है load even पे और साथ में student का नाम भी रोट उन में आ रहा है जब मैं इसका event जूँज करूँगा तो जब देखा तो उसका grade आएगा जो मैंने दिया इवंट देते हैं और चाहिए तो हम grade के event देते हैं grade को fill करना चाहते हैं किसी control को fill करना चाहिए तो हम इसको fill करना चाहिए तो हम इसको fill कर देते हैं ठीक है जी क्लिए रोगया अच्छा अब I think मैं इसके बद फॉरं नहीं recording कर लेता हूं जिसमें मैं आपको रिकॉर्ड को save करना करा देता हूं ताकि साथ साथ अब के बद जो है बद चीज़ा अलग अलग होगी तो आपके लिए आसान हो जाए काम करना तो next recording मैं मैं इसके बद फॉरंस recording कर रहा हूं स्क्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें ठीक है जाला आफिस